Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। आज के इस सेशन में हम 29 नवंबर के सभी Current Affairs को डिटेल में समझेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपको daily current affairs की इस पीडीएफ को Download करना है तो आप Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल से या फिर Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी पीडीएफ को कलेक्ट कर सकते हैं। आइए आज के Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए। फिल्म फेयर ओटीटी अवार्ड्स 2023 में बेस्ट सीरीज का अवार्ड किसे दिया गया? देखिए ये जो अवार्ड है फ्रेंड्स, आपको नाम से समझ में आ जाएगा कि ये ओटीटी के लिए दिया जाता है। अब इसकी शुरुआत 2019 में इंडिया में की गई थी। 2023 में इस अवार्ड शो में बेस्ट सीरीज का अवार्ड स्कूप को दिया गया है। आंसर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। इस साल 2023 में ये fourth Filmfare OTT award से फ्रेंड्स स्कूप, जो कि एक वेब सीरीज है, इसे इस अवार्ड शो में बेस्ट सीरीज का अवार्ड दिया गया। देखिए जो अवार्ड दिए गए वो ड्रामा, सीरीज, क्रिटिक और कॉमेडी अलग-अलग श्रेणियों में दिए गए। मेन मेन जो श्रेणी है उनकी हम एक बार बात कर लेते हैं। अब सीरीज में आपको पता चल गया कि बेस्ट सीरीज कौन सी, तो ये स्कूप हो गई। अब देखिए इस अवार्ड में ड्रामा कैटेगरी का जो अवार्ड है वो बेस्ट एक्टर का अवार्ड सुरविंदर विक्की को दिया गया, कोहरा इनकी वेब सीरीज है इसके लिए। बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड सीरीज मेल के लिए वरुण सोबती को दिया गया, कोहरा वेब सीरीज के लिए। कॉमेडी कैटेगरी में बेस्ट एक्टर मेल का अवार्ड अभिषेक बनर्जी को दिया गया और बेस्ट एक्ट्रेस फीमेल का अवार्ड मानवी गागरू को दिया गया। अब वेब ओरिजिनल फिल्म्स की बात करें इस अवार्ड शो में तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड सिर्फ एक बंदा काफ़ी है को दिया गया, जिसमें मनोज वाजपेयी एक्टर हैं। इन्हें ही देखिए बेस्ट एक्टर मेल का अवार्ड भी दिया गया है इसी मूवी के लिए। Best actor web original film female की बात करें तो ये अवार्ड आलिया भट्ट को दिया गया उनकी फिल्म डार्लिंग के लिए। तो ये सारे फिल्म फेयर ओटीटी अवार्ड्स 2023 की हमने बात की, जिसमें बेस्ट वेब सीरीज का जो अवार्ड है वो स्कूप को दिया गया है। क्वेश्चन हमारा इसी से था। अदर जो अवार्ड है वो भी मैंने आपको यहाँ पर समझा दिए। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली Current Affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप Root एप्लीकेशन या Crazy GkTrick application से Download कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली Current Affairs पीडीएफ में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार जरूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए, हाल ही में जारी की गई बेसिक एनिमल हस्बेंड्री स्टेटिस्टिक्स 2023 रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादन करने वाला राज्य कौन है? तो देखिए, भारत के सेंट्रल मिनिस्टर परसोत्तम रूपाला ने हाल ही में बुनियादी पशुपालन सांख्यिकी 2023 रिपोर्ट को जारी किया। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में सबसे ज्यादा दुग्ध उत्पादन करने वाला राज्य भारत का उत्तर प्रदेश राज्य है। आंसर यूपी हो जाएगा। देखिए, इस रिपोर्ट में भारत में सबसे बड़ा दुग्ध, अंडा, मांस और ऊन का उत्पादक राज्य कौन है, इस आधार पर रैंक प्रदान की गई। हम यहाँ पर टॉप थ्री स्टेट की बात करेंगे सभी में। तो देखिए, दुग्ध उत्पादक सबसे बड़ा स्टेट अभी हमने बात की यूपी है, सेकंड पर राजस्थान और तीसरे पर आता है एमपी। अंडा उत्पादन में सबसे टॉप पर आता है आंध्र प्रदेश, सेकंड पर तमिलनाडु और थर्ड पर आ जाता है तेलंगाना। मांस उत्पादन में पहले स्थान पर है यूपी, सेकंड पर पश्चिम बंगाल और थर्ड पर है महाराष्ट्र। ऊन उत्पादन की बात करें तो ऊन का भारत में सबसे बड़ा प्रोड्यूसर राजस्थान है, सेकंड पर है जम्मू कश्मीर और तीसरे पर है गुजरात राज्य। तो यहाँ पर हमसे क्वेश्चन में सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक स्टेट पूछा गया तो ये हो जाता है उत्तर प्रदेश राज्य। इसके बाद आगे आइए, बाली जात्रा महोत्सव का संबंध किस राज्य से है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नोट कर लीजिएगा। बाली जात्रा महोत्सव की बात करें फ्रेंड्स तो इसका आयोजन ओडिशा राज्य में किया जाता है। हाल ही में देखिए ओडिशा के कटक में बाली जात्रा महोत्सव की शुरुआत की गई। ये जो महोत्सव है ये कार्तिक पूर्णिमा पर शुरू होता है, तो इस साल भी कार्तिक पूर्णिमा पर इसकी शुरुआत की गई और ये 4 दिसंबर तक चलने वाला है। ओडिशा के बाली जात्रा महोत्सव को एशिया के सबसे बड़े ओपन ट्रेड फेयर के रूप में देखा जाता है, जो कि ओडिशा की समृद्ध समुद्री इतिहास के बारे में बताता है, इसकी याद दिलाता है और इसकी खुशहाली के लिए मनाया जाता है। तो याद रखिएगा, बाली जात्रा महोत्सव ओडिशा के कटक में हाल ही में शुरू किया गया, मतलब ओडिशा राज्य में मनाया जाता है। अब यहाँ पर हम ओडिशा के अदर फेस्टिवल देखें तो रथ यात्रा के बारे में आपने सुना होगा, ओडिशा में पुरी में इसका आयोजन किया जाता है। कलिंग महोत्सव, चंदन यात्रा, कोणार्क नृत्य महोत्सव और महाबिसुआ संक्रांति, इन सभी का आयोजन अलग-अलग समय पर ओडिशा राज्य में किया जाता है। सभी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। प्रणब माय फादर और डॉटर रिमेम्बर्स बुक किसके द्वारा लिखी गई? देखिए, नाम से ये तो समझ में आ जाएगा कि ये भारत के पूर्व प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी के जीवन पर आधारित बुक है। Pranab my father और डॉटर रिमेम्बर्स जो बुक है ये शर्मिष्ठा मुखर्जी के द्वारा लिखी गई। शर्मिष्ठा मुखर्जी की बात करें तो ये प्रणब मुखर्जी की बेटी है, जिनके द्वारा प्रणब मुखर्जी के ऊपर इस बुक को हाल ही में लिखा गया है।
वैसे शर्मिष्ठा मुखर्जी ने अपनी इस बुक में पिता के साथ अपने रिश्ते को बताया है। इन दोनों के बारे में इस बुक में जिक्र देखने को मिलता है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल के वीरभूम जिले में एक छोटे से गांव से, छोटे से परिवार से कैसे प्रणब मुखर्जी भारत के सबसे बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर पहुंचे, उनकी इस यात्रा, उनकी यात्रा या जीवन की यात्रा में आने वाली जो घटनाएं हैं उनके बारे में भी इस पुस्तक में बताया गया है। तो प्रणब माय फादर नाम की जो बुक है शर्मिष्ठा मुखर्जी के द्वारा लिखी गई। यहाँ पर हम प्रणब मुखर्जी की बात करें तो जैसा कि अभी हमने बात की, ये भारत के एक्स प्रेसिडेंट रहे हैं। तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने काम किया है। 2012 में ये भारत के प्रेसिडेंट बने थे और 2017 तक ये भारत के तेरहवें प्रेसिडेंट के रूप में काम कर चुके हैं। इसके अलावा प्रणब मुखर्जी 2004 से लेकर 2006 तक यूपीए की फर्स्ट गवर्नमेंट में रक्षा मंत्री के पद पर रहे हैं। भारत सरकार के द्वारा समाज सेवा के क्षेत्र में इनकी उपलब्धियों के कारण इन्हें 2019 में भारत रत्न दिया जा चुका है और 2008 में इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। द कॉलिशन ईयर्स 1996-2012 ये प्रणब मुखर्जी के द्वारा लिखी गई बुक है। Pranab my father a daughter remembers नाम की बुक उनकी बेटी शर्मिष्ठा मुखर्जी के द्वारा लिखी गई। इसके बाद क्वेश्चन है, दक्षिण पूर्व एशिया की पहली डार्क स्काई रिजर्व सेंचुरी किस राज्य में खोली जाएगी? देखिए, आपके दिमाग में आएगा कि सर ये डार्क स्काई रिजर्व सेंचुरी क्या है। तो ऐसा प्लेस फ्रेंड्स जहां पर रात में प्रदूषण ना के बराबर होगा या फिर पूरी तरह से प्रदूषण को ब्लॉक किया जाएगा वहां पर, ताकि वहां पर अगर कोई भी व्यक्ति है तो वो तारों को आसानी से देख सके और इसके अलावा नेचर की जो फ्रेशनेस है उसे महसूस कर सके। इसे ही नाम दिया गया है डार्क स्काई रिजर्व। रात में प्रदूषण को खत्म करना इसका मुख्य उद्देश्य होता है। भारत में दक्षिण पूर्वी एशिया की पहली dark sky reserve sanctuary Ladakh राज्य में खोली जाने वाली है। तो लद्दाख आंसर हो जाएगा। लद्दाख के किस नेशनल पार्क या सेंचुरी में खोली जाएगी, क्वेश्चन ऐसा आ जाए तो डार्क स्काई रिजर्व पुंचांग थांग वन्यजीव अभ्यारण्य में एक हिस्से में वहां पर स्थापित किया जाने वाला है। इसे भारतीय खगोल भौतिक संस्थान बेंगलुरु के सहयोग से स्थापित किया जाएगा। डार्क स्काई रिजर्व के बारे में मैं आपको बता ही चुका हूं। एक ऐसा संरक्षित क्षेत्र जहां पर रात का आकाश प्रदूषण से मुक्त होता है, आप तारों को आसानी से देख सकते हैं और नेचर की जो फ्रेशनेस है उसे महसूस कर सकते हैं। तो इस तरह से दक्षिण एशिया का पहला डार्क स्काई रिजर्व लद्दाख राज्य में स्थापित किया जाने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का आठवां अजूबा अंकोरवाट मंदिर किस देश में स्थित है?
आप सभी ने अंकोर वाट का मंदिर का नाम काफ़ी बार सुना है फ्रेंड्स। ये कंबोडिया में स्थित है। विशेषता यह है कि विश्व का सबसे बड़ा विष्णु मंदिर है। कंबोडिया में स्थित अंकोर वाट के मंदिर को इटली के पोम्पेई के स्थान पर दुनिया का आठवां अजूबा घोषित किया गया। वैसे ये जो आठवां अजूबा घोषित किया गया है फ्रेंड्स, ये इनफॉर्मल एक स्टेटमेंट है, इसे समझिएगा। फॉर्मल कुछ नहीं है इसमें, लेकिन इसे घोषित किया गया है हाल ही में। ऐसी संरचनाओं को आठवें अजूबे का ताज दिया जा सकता है या आठवें अजूबे की संज्ञा दी जा सकती है, मान्यता दी जा सकती है, जो बहुत ही नई संरचना है, नई परियोजना है या किसी भी प्रकार का आधुनिक या नया डिजाइन है, तो इसे आठवें अजूबे की संज्ञा दी जा सकती है। हाल ही में आठवां अजूबा घोषित किया गया कंबोडिया में स्थित अंकोर वाट के मंदिर को, जो कि बारहवीं शताब्दी में राजा सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा बनाया गया था। वैसे मूल रूप से यह हिंदू भगवान विष्णु को समर्पित है, लेकिन बाद में बौद्ध मंदिर के रूप में भी इसका यूज किया गया, लेकिन नॉर्मली ये विष्णु मंदिर है जो कि विश्व का सबसे बड़ा विष्णु मंदिर है। 1992 में इसे यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल का दर्जा भी दिया जा चुका है। तो अंकोर वाट का मंदिर विश्व का आठवां अजूबा घोषित किया गया। कहाँ स्थित है ये भी याद रखिएगा, तो ये कंबोडिया में स्थित है। हाल ही में मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2023 के लिए किसे चुना गया? तो मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2023 के लिए अथेंटिक वर्ड को चुना है। देखिए, वर्ड ऑफ द ईयर ऐसे वर्ड को चुना जाता है जो कि साल भर काफी सुर्खियों में रहा हो या फिर काफी ज्यादा बार उसका यूज किया गया हो। तो मरियम वेबस्टर डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2023 के लिए अथेंटिक वर्ड को चुना है। अथेंटिक का मतलब होता है प्रामाणिक, मतलब जो पूरी तरह से अथेंटिक है या प्रामाणिक है, मतलब किसी की भी नकल नहीं है और किसी भी प्रकार से उसमें झूठ लिप्त नहीं है। तो इस प्रकार अथेंटिक एक वर्ड है इंग्लिश का। इसे मेरियम वेबस्टर, जो कि एक अमेरिकी कंपनी है जो कि पुस्तकों का या फिर डिक्शनरीज का प्रकाशन करती है, इसके द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर 2023 के लिए चुना गया। किस वर्ड को? अथेंटिक वर्ड को। इसके बाद है खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 के शुभंकर का नाम क्या है? देखिए, इस फैक्ट को नोट कीजिएगा आप कि यह पहला खेलो इंडिया पैरा गेम्स है फ्रेंड्स 2023 में, जिसका आयोजन इस साल नई दिल्ली में किया जा रहा है। इस पैरा गेम्स का 2023 में शुभंकर उज्ज्वला को बनाया गया है। भारत के खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 के हाल ही में प्रतीक चिन्ह मतलब लोगो और शुभंकर को लॉन्च किया है। शुभंकर उज्ज्वला एक कार्टून कैरेक्टर है गोरैया का, जिसे खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 के शुभंकर के रूप में अपनाया गया है। ये दिल्ली के गौरव का प्रतीक है। इसके अलावा जो पैरा एथलीट है उनके संकल्प और सहानुभूति को भी दर्शाता है।
आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो नई दिल्ली में इसका आयोजन 10 दिसंबर से लेकर 17 दिसंबर 2023 तक किया जाने वाला है। यह पहला खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 है। शुभंकर, जो कि एक गोरैया का चित्र है या कार्टून है, इसे उज्ज्वला नाम दिया गया। आगे आते हैं, नवा राष्ट्र स्तरीय प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास कहाँ आयोजित किया गया? तो देखिए, ninth national level pollution response exercise, जिसे नेटपॉल रेक्स नाइन के नाम से जाना जाता है, इसका आयोजन हाल ही में गुजरात के समुद्र तट पर किया गया। आंसर भी हो जाएगा। भारतीय तटरक्षक बल ने गुजरात के वाडीनार में नाइन्थ राष्ट्रीय स्तरीय प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास नेटपॉल रेक्स नाइन का आयोजन किया है। समुद्री क्षेत्र में जितना भी प्रदूषण होता है, चाहे वो तेल रिसाव के कारण हो या किसी भी अन्य तरह का हो, उससे निपटने के लिए ये एक तरह का अभ्यास है जिसका आयोजन हाल ही में भारत के गुजरात के समुद्र तट पर किया गया। अब यहाँ पर भारतीय तटरक्षक बल की बात करें तो भारत की तटीय सीमा की सुरक्षा की जिम्मेदारी भारतीय तटरक्षक बल की है। स्थापना इसकी 1 फरवरी 1977 में की गई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है और राकेश पॉल वर्तमान में इस संस्था के डायरेक्टर जनरल के पद पर हैं। Ninth national level pollution response exercise का आयोजन गुजरात के समुद्र तट पर हाल ही में किया गया। इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए। हाल ही में पद्मश्री प्राप्तकर्ता जवेरीलाल दलपत राम मेहता का निधन हो गया। इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो देखिए, इन्हें पद्मश्री दिया जा चुका है फ्रेंड्स। इनका नाम है जवेरीलाल दलपत राम मेहता। ये भारत के बहुत ही फेमस एक जर्नलिस्ट थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। किस राज्य से बिलोंग करते हैं? तो ये भारत के गुजरात राज्य के प्रसिद्ध पत्रकार थे। समाज सेवा में इनके योगदान के कारण भारत सरकार के द्वारा इन्हें 2018 में पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। यह तो बात हो गई जवेरीलाल दलपत राम मेहता की, जो कि एक जर्नलिस्ट थे, हाल ही में इनका निधन हुआ। अब देखिए अन्य निधन की बात करें जो कि हाल ही में हुए हैं, तो न्यायमूर्ति फातिमा बीवी, जो कि भारत में सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश रही है, हाल ही में कुछ समय पहले इनका भी निधन हुआ। इसके अलावा एस वेंकट रमन आरबीआई के पूर्व गवर्नर थे, बी एन गोस्वामी इतिहासकार थे, जिन्हें 2008 में पद्म भूषण से सम्मानित किया जा चुका है, और पद्मनाभन बालकृष्ण आचार्य नागालैंड के पूर्व राज्यपाल थे, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। यह अन्य निधन भी याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो यहाँ पर देखिए हमने 29 नवंबर के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए आज की फैक्ट शीट में जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक के सभी Current Affairs वन लाइनर में हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं।
25 जनवरी 2023 को उत्तर भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर परियोजना का इनॉग्रेशन चंडीगढ़ में किया गया। 25 जनवरी 2023 को ऑरेंज फेस्टिवल नागालैंड में मनाया गया। 25 जनवरी 2023 को तिहत्तरवीं गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर 106 लोगों को पद्म पुरस्कार 2023 देने की घोषणा की गई। 26 जनवरी 2023 को चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर भारत के मुख्य अतिथि मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी थे। इसके बाद 27 जनवरी 2023 को ICC men's T twenty cricketer of the year 2022 का खिताब सूर्य कुमार यादव को दिया गया। 27 जनवरी 2023 को आईसीसी अवार्ड 2022 के तहत men's cricketer of the year का खिताब बाबर आजम को दिया गया, जो कि पाकिस्तान के क्रिकेट खिलाड़ी हैं। 2023 में F I D E world championship 2023 की मेजबानी कजाकिस्तान के द्वारा की गई। सभी फैक्ट इंपॉर्टेंट है, आई होप आपने ध्यान से सुना होगा। अब आ जाइए लास्ट डे के करंट अफेयर में। जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझा था उसे हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। पहला देखिए, बुकर पुरस्कार 2023 से हाल ही में पॉल लिंच को सम्मानित किया गया। कॉप 28 सम्मेलन का आयोजन यूएई में किया जाएगा। केंद्र सरकार ने Ayushman Bharat health and wellness centre का नाम बदलकर आयुष्मान आरोग्य मंदिर रखा है। भारत द्वारा जारी वैक्सीन माबेला, खसरा और रुबेला डिसीज से संबंधित है। Abu Dhabi F one grand prix 2023 का विनर मैक्स वेरस्टेपन रहे हैं। अनिश भानवाला का संबंध निशानेबाजी से है। डेविस कप 2023 का खिताब इटली ने अपने नाम किया है। आगे आइए, वांगला महोत्सव भारत के मेघालय राज्य से संबंधित है। गुरु नानक देव जी का जन्म 1469 में हुआ था। और लास्ट है world six red woman snooker championship का खिताब भारत की विद्या पिल्लई ने अपने नाम किया है। ये सभी ऐसे करंट अफेयर हैं फ्रेंड्स जिन्हें हमने लास्ट डे के सेशन में डिटेल में समझा था। अब आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लीजिए। बुनी हुई रस्सी और खुशबू के शिलालेख किसकी रचनाएं हैं? इंपॉर्टेंट है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GkTrick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।